Hello friends, welcome to home food recipes. आज हम बनाएँगे mung dal और aloo ki sabji. ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इस सब्ज़ी को बनाकर लंच बॉक्स में या टिफ़िन में भी ले जा सकते हैं, क्योंकि ये सब्ज़ी सूखी होती है। इस सब्ज़ी को बनाना बहुत ही आसान है। आप इसे लंच या डिनर में बनाकर रोटी पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। तो चलिए mung dal और aloo ki sabji बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक कुकर के अंदर हम साढ़े तीन बड़े चम्मच जितना तेल डालेंगे और इस तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। जब तेल हल्का सा गर्म हो जाए तब हम इसमें आधा चम्मच जितना जीरा और वन फोर्थ टीस्पून जितनी राई डालेंगे और इसे अच्छे से क्रैकल होने देंगे। जीरा और राई अच्छे से फूट जाए उसके बाद हम इसमें एक सूखी लाल मिर्च डालेंगे और वन फोर्थ टीस्पून जितनी हींग डालेंगे। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच। ये पेस्ट हमें फ्रेश बनाकर ही यूज़ करनी है। दो चम्मच जितना इसमें हम बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड करेंगे और सब कुछ अच्छे से भून लेंगे हम आधे मिनट तक। आधे मिनट बाद इसमें हम एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे मैंने बारीक काट लिया है वो ऐड करेंगे। प्याज को मैंने चॉपर में चॉप कर लिया था और इस प्याज को हम स्लो फ्लेम पे अच्छे से भुनेंगे दो से तीन मिनट तक। प्याज को हमें एकदम ज़्यादा लाल नहीं करना है। प्याज को मैंने दो से तीन मिनट तक लाइट ब्राउन किया है। इसे हमें एकदम ज़्यादा लाल नहीं करना है, हल्का सा कलर चेंज होने तक मैंने इसे भुना है। अब इसे हम एक मीडियम साइज़ की टमाटर की प्यूरी मिला देंगे और टमाटर की प्यूरी ऐड करने के बाद तुरंत बाद हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे ताकि जो टमाटर की प्यूरी है वो जल्दी से कुक हो जाए। अब इसे हम मिक्स करके चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे। चार मिनट तक मैंने टमाटर को मीडियम फ्लेम पे भूना है। अब इसमें हम एक बड़ा चम्मच धनिया जीरा पाउडर ऐड कर देंगे। वन एट टीस्पून जितना हल्दी पाउडर डालेंगे। वन फोर्थ टीस्पून जितना गरम मसाला डालेंगे। आधा चम्मच तीखी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे क्योंकि मैंने हरी मिर्च की पेस्ट ऐड की है, इसलिए मैंने तीखी लाल मिर्च कम डाली है। अच्छे से सब कुछ मिक्स करके इन मसालों को हम एक मिनट तक स्लो फ्लेम पे भुनेंगे। एक मिनट बाद इसमें हम एक मीडियम साइज़ का आलू, जिसे मैंने छिलके निकाल कर छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, वो ऐड कर देंगे। अब इसमें हम पीली मूंग की दाल ऐड करेंगे। आधे कप पीली मूंग की दाल को मैंने दो से तीन बार साफ़ पानी से धो लिया था और ये कच्ची ही है, तो इसे हम ऐड कर देते हैं। अगर आपको दाल भिगो के ऐड करनी हो तो आप आधे घंटे के लिए उसे भिगो कर फिर ऐड कर सकते हैं, लेकिन फिर आपको तीन की जगह पे दो सीटी ही लगानी है। इसे अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब इसमें वन फोर्थ कप जितना पानी डालेंगे और एक से डेढ़ मिनट तक हम ऐसे ही खुला रख के इसे पकाएँगे। एक से डेढ़ मिनट तक मैंने इसे पकाया है और सारा पानी भी सूख गया है, लेकिन हमें इसकी सीटी लगानी है तो और पानी भी ऐड करना पड़ेगा। यहाँ पे मैंने आधा कप पानी और डाला है। कुकर का ढक्कन बंद करके हम तीन सीटी मीडियम फ्लेम पे लगा लेते हैं। तीन सीटी लगाने के बाद कुकर को मैंने अपने आप ही ठंडा होने दिया था। अब हम ढक्कन खोल लेंगे। हमारे आलू और मूंग की दाल बहुत ही अच्छे से कुक हो चुकी है, इसे हम चेक भी कर लेते हैं। आलू बहुत ही अच्छे से कुक हो गए हैं और मूंग की दाल भी बहुत ही अच्छे से कुक हो गई है। तो अब हम इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन और हरे धनिया ऐड कर देंगे लास्ट में। यहाँ पे मैं एक बड़ा चम्मच इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड कर रही हूँ। इससे सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो आप सीज़न में इसे ज़रूर से ऐड करें। थोड़े से बारीक कटे हुए हरे धनिया भी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस सब्ज़ी को हम सर्व कर लेंगे। ध्यान रहे कि तीन सीटी लगाने के बाद कुकर को हमें अपने आप ही ठंडा होने देना है, वरना जो दाल है वो कच्ची रह जाएगी। शुरू शुरू में आपको लगेगा कि दाल अच्छे से कुक हो गई है, लेकिन सब्ज़ी जैसे ही थोड़ी ठंडी होगी तो दाल भी कड़क होने लगती है। फ्रेंड्स, हमारी mung dal ओर aloo ki sabji बनके तैयार है। आप भी इस recipe को ज़रूर से ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी दबाएं ताकि आपको मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आपको मेरा यही वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.